नमस्कार आप देख रहे हैं The Leader Hindi, एक नज़र डालते हैं आज की UP चुनाव की प्रमुक सुर्खियों उपर सपा का बड़ा चुनावी वादा पुरानी पेंशन बहाल करने की बाग गही समाजवादी पार्टी के मुखिया अकलेश यादब ने बड़ा चुनावी वादा किया है उन्होंने कहा है कि अगर उनकी सरकार बनती है तो वह 2005 से पहले की पेंशन विवस्ता बहाल करेंगे समाजवादी पार्टी के मुखिया अकलेश यादब ने गुरुवार को भारती जिन्ता पार्टी पर निशाना सादा है अपड़ना यादब प्रमोद गुपता और मुलाइम सिंग परिवार के कई अन्न सदब से भाजपा में शामिल हो गए है अकलेश ने कहा कि हम भाजपा को शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि वैं हमारा परिवारवाद खतम कर रहे हैं अकलेश ने आगी ये भी कहा कि भाजपा के लोग परिवार में लडाई कराने का काम करते हैं योगी के खिलाब चुनाव लड़ेंगे चंद्रशेकर पहले उनके समाजवादी पार्टी के साथ गडबंधन में चुनाव लड़ने के कयास लगाए जा रहे थे हाला कि सीटों के बढ़वारे को लेकर उनमें कुछ बात नहीं बनी और उसके बाद उन्होंने अकेले ही चुनाव लड़ने का एलान किया था कॉंग्रेस को भाजपा ने करारा जटका दिया है महिला कॉंग्रेस की प्रदेश उपाध्यक्ष प्रेंका मौर्या ने भाजपा जोईन कर लिए प्रेंका ही कॉंग्रेस की लड़की हूँ लड़ सकती हूँ की पोस्टर का मुख चहरा थी उन्होंने कॉंग्रेस पर पैसे लेकर टिकट देने का अरोप लगाया था वही भाजपा में शामिल होने के बाद राइबरेली सदर सीट से विधायक अधिती सिंग ने कॉंग्रेस की कात्मिक सदर सिता से इस्तिफात दे दिया है अधिती सिंग ने राइबरेली की सदर सीट से विधायक रही है और अब भाजपा में शामिल हो चुकी है कॉंग्रेस उमीदवारों की दूसी सूची जारी यूबी चुनाओं के लिए कॉंग्रेस की दूसी लिस्ट जारी हो गई है लिस्ट में 41 उमीदवारों के नाम है इन में से 16 महिला हैं इसमें भाजपा ने त्री वाहर यांड वी सिंगर सपना चौजरी की बाउंसर रही पूनम पंडित को भी बुलंद शहर के स्याना विधान सवा सीट ते टिकट मिला है वहीं कॉंग्रेस की पूर व्यक्ता राजीव त्यागी की पतनी संगीता को भी साहिबाबाद सीट से उतारा गया है दूसी लिस्ट में सबसे यादा फोकस मुस्लिमों को किया गया है नौ मुसलिम निताओं को टिकट दिया गया है सपा आरेलडी के प्रत्याशी अफ्तार सिंह भडाना ने नामंकन वापिस ले लिया है वज़े बताई गई है कि वह कोबिट नाइनटीन सक्रमित हो गए है इसी वज़े से उन्होंने अपना नामंकन करने के बाद अपना नाम वापिस ले लिया है निर्भया केस की वकील रही सीमा बसपा में हुई शामिल 2012 के निर्भया गैंग्रेट केस में वकील रही सीमा कुसवाने गुरुवार को लखनों में बहुजन समाच पाटी की सदिस्ता ली है बसपा के राष्टे मा सचिर सतिस्चन निश्या की मौझूदगी में उन्हें बसपा की सदिस्ता दिलाई गरी है फिलाल आज की चुनावी अपडेट्स में इतना ही अनपडेट्स के लिए देखते रहे है दा लीडर हिंदि शुक्रे